अस्सलामुअलैकुम, hello friends, welcome to my Jahan Ara's kitchen. मैं हूं जहाँ आरा, उम्मीद करती हूं आप सब खैरियत से ज़रूर होंगे। आज मैं आप सभी के साथ Paneer 65 की Recipe शेयर करने वाली हूँ। इसे बनाना बहुत ही आसान है, बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल आप घर पर बनाकर तैयार कर सकते हैं। जितना ये ऊपर से क्रिस्पी रहता है उतना ही अंदर से सॉफ्ट और जूसीला बनकर तैयार होता है। इसे बनाने के लिए आप लोगों को बहुत सारी चीज़ों की भी ज़रूरत नहीं है, बहुत ही कम चीज़ों के साथ ये बनकर तैयार होता है। तो फ्रेंड्स, अगर आज की Paneer 65 की Recipe आप लोगों को पसंद आती है, आप लोगों के लिए हेल्पफुल लगती है, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करते जाइएगा। साथ में बेल आइकन को क्लिक करना मत भूलिएगा, उससे मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपके फ़ोन पर सबसे पहले पहुंचेगी, आप उसे सबसे पहले देख पाएंगे। तो चलिए Paneer 65 की Recipe को बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर मैंने ले लिया है 400 ग्राम के करीब फ्रेश Paneer. अब हमें क्या करना है, इसे इस तरह से कट कर लेना है। Paneer का साइज़ जो है आप अपने हिसाब से कट कीजिएगा, जितने बड़े साइज़ का आपको Paneer 65 बनाना है उसी हिसाब से आप यहाँ पर Paneer को कट कर लीजिए। मैंने यहाँ पर आइस क्यूब्स के साइज़ में इसे कट कर लिया है। तो सभी Paneer के टुकड़ों को मैं डाल देती हूँ मिक्सिंग बोल पर। उसके बाद हम इसमें मसाले मिलाएंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने मिक्सिंग बोल पर डाल दिया है Paneer. अब मैं यहाँ पर आधी चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देती हूँ। एक छोटी चम्मच हमें लेना है कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, आधी छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर, एक छोटी चम्मच नमक ऐड करना है। उसके बाद हम Paneer में सभी मसाले को अच्छी तरह से मिला लेंगे। हाथ का इस्तेमाल नहीं कीजिएगा, आपको इस तरह से बोल को उछाल कर ही इसे मिक्स करना है। जब मसाले अच्छी तरह से Paneer पर कोटिंग हो जाएगा, हमें उसके बाद डाल देना है कॉर्नफ्लोर पाउडर। थोड़ा थोड़ा डालना है और इस तरह से उछालते हुए इसका भी हम एक कोटिंग कर लेंगे। ऐसा करने से हमारा Paneer बहुत ही क्रिस्पी बनेगा। मैं यहाँ पर कॉर्नफ्लोर पाउडर का बैटर नहीं कर रही हूँ, थोड़ा थोड़ा डाल रही हूँ इस तरह से और इसे मैं उछालते हुए मिक्स कर रही हूँ। ऐसा करने से बहुत ही मज़े का आपका Paneer 65 बनकर तैयार होगा। तो यहाँ पर देखिए मैंने 4 चम्मच के करीब लिया है कॉर्नफ्लोर पाउडर और थोड़ा सा मैंने यहाँ पर तेल डाल दिया है। आप चाहें तो पानी छिड़क कर भी इसका एक कोटिंग जो है अच्छी तरह से कर सकते हैं। तो हमारा Paneer का कोटिंग बिल्कुल तैयार है। अब हमें क्या करना है, इसे फ्राई करना है। उससे पहले मैंने यहाँ पर लिया है 50 ग्राम के करीब दही। अब मैं यहाँ पर थोड़ा सा नमक डाल देती हूँ। इसी के साथ डाल देती हूँ एक छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक छोटी चम्मच हमें कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल देना है। इन तीनों को हम अच्छी तरह से मिला लेंगे। उसके बाद क्या है ना, हमें इसे साइड पर रखना है। सबसे पहले हम Paneer को फ्राई करेंगे। तो यहाँ पर देखिए दही का मिक्सचर बिल्कुल तैयार है और तेल को मैंने अच्छी तरह से पहले गर्म कर लिया है। अब मैं यहाँ पर Paneer ऐड कर लेती हूँ। सभी Paneer को मैं तेल पर डाल दूँगी। 2 मिनट के लिए हम उसी तरह से छोड़ देंगे हाई फ्लेम पर। उसके बाद हम इसे पलटेंगे। 2 मिनट के बाद हमें इस तरह से Paneer को उलट पुलट करना है। हाई फ्लेम पर हम Paneer को फ्राई करेंगे जब तक कि क्रिस्पी ना हो जाए। अगर हम बैटर बना के Paneer को उसके अंदर डालकर फ्राई करेंगे तो वो बिल्कुल पकौड़ा बन जाता है। लेकिन अगर हम इस तरह से कॉर्नफ्लोर पाउडर का स्प्रिंकल करके यानी उसे छिड़कते हुए उसका कोटिंग करेंगे तो इस तरह से आपका Paneer क्रिस्पी बनकर तैयार होगा। तो सबसे पहले मैं सभी Paneer को निकाल ली हूँ तलकर। उसके बाद हमें इसे और एक बार तलना है ज़्यादा क्रिस्पी करने के लिए। तो तेल को पहले अच्छी तरह से गर्म कर लें और फिर हमें यहाँ पर तले हुए Paneer को डाल देना है। सिर्फ 10 सेकेंड के लिए हाई फ्लेम पर गर्म तेल पर इसे फ्राई करना है। उसके बाद हम इसे तेल से छान कर निकाल देंगे।
तो यहाँ पर देखिए मैंने सभी Paneer को डाल दिया है, तला हुआ Paneer को। दोबारा से मैं इसे 10 सेकंड के लिए गर्म तेल पर फ्राई कर लूँगी। तो यहाँ पर देखिए 10 सेकंड के अंदर ही हमारा Paneer बहुत ही अच्छी तरह से फ्राई हो चुका है, बहुत ही क्रिस्पी बना है। अब हमें तेल से छान कर इसे निकाल देना है। आप चाहें तो इसे ऐसे भी खा सकते हैं, बहुत ही मज़े की लगती है। अब हमारा Paneer बिल्कुल तैयार है, इसे हम तड़का लगाएंगे। तो यहाँ पर स्टोव के हाई टू मीडियम फ्लेम पर मैंने पैन रखा है, चार चम्मच रिफाइंड ऑयल डाल दी हूँ। जब तेल अच्छी तरह से गर्म हो जाएगा हमें यहाँ पर दो चम्मच भरकर लहसुन को बारीक काट कर डाल देना है। इसी के साथ एक चम्मच अदरक बारीक कटा हुआ डालना है, एक चम्मच हरी मिर्च बारीक काट कर डालना है, दस से बारह करी पत्ता डालना है, आधी छोटी चम्मच मस्टर्ड सीड यानी सरसों के दाने हमें डाल देना है। कुछ सेकंड के लिए हम इसे तेल पर सौटे कर लेंगे। जब हल्का सा इसका कलर चेंज हो जाएगा हमें यहाँ पर डाल देना है प्याज और शिमला मिर्च। प्याज शिमला मिर्च आप चाहें तो डालें या फिर इसे स्किप भी कर सकते हैं। तो इसे थोड़ा सा मैंने फ्राई कर लिया है। उसके बाद मैं यहाँ पर दही का पेस्ट डाल देती हूँ। अब हमें क्या करना है, दही को हाई फ्लेम पर भूनते हुए पका लेंगे जब तक दही का पानी सूख ना जाए। उसके बाद मैं यहाँ पर दो चम्मच टोमेटो केचप डाल दूँगी, इसे भी अच्छी तरह से मिला लूँगी। इसी के साथ हमें यहाँ पर एक चम्मच धनिया पाउडर डाल देना है। एक बार मेरी रेसिपी को ज़रूर फॉलो करके बनाइए, आपका Paneer 65 बहुत ही मज़े की बनकर तैयार होगी। एक छोटी चम्मच मैंने गर्म मसाला पाउडर डाल दिया है, आधी छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर, आधी छोटी चम्मच हमें चीनी भी डाल देना है। तो सभी पाउडर मसाले को हम अच्छी तरह से मिला लेंगे। इसका मसाले का टेक्सचर बिल्कुल हमें सूखा सा रखना है, इसमें बिल्कुल भी आपको ग्रेवी नहीं बनाना है, बिल्कुल इसका सूखा मसाला तैयार कर लेना है। उसके बाद मैं यहाँ पर Paneer ऐड कर लूँगी। Paneer को हमें 10 सेकेंड के लिए स्टोव के हाई फ्लेम पर मसाले के साथ इस तरह से सौटे करते हुए पका लेना है। उसके बाद हमें स्टोव को ऑफ कर लेना है। उससे ज़्यादा अगर हम पकाएंगे तो Paneer का जो क्रंची है वो चला जाएगा, Paneer सॉफ्ट हो जाएगा तो खाने में ज़्यादा अच्छा नहीं लगेगा। सिर्फ हम 10 सेकेंड के लिए इसे पकाएंगे। अब मैंने स्टोव को ऑफ कर लिया है। अब मैं हरा धनिया थोड़ा सा बारीक काट कर डाल देती हूँ। तो लीजिए फ्रेंड्स, माशाल्लाह से हमारा Paneer 65 बिल्कुल बनकर तैयार है। बहुत ही मज़े की बनकर तैयार होती है। अगर आपने इससे पहले कभी नहीं ट्राई किया है Paneer 65 की रेसिपी तो मेरी रेसिपी को फॉलो करके एक बार ज़रूर बनाइए। नो फेल रेसिपी है, बहुत ही मज़े की Paneer 65 बनकर तैयार होगी। बहुत ही क्रिस्पी बनता है, बहुत ही मज़ेदार का लगता है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए। स्टार्टर के तौर पर आप इसे अपने मेहमानों को सर्व भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर करीब से मैं आप लोगों को दिखा देती हूँ, बहुत ही अच्छा कोटिंग होता है मसाले का और बहुत ही क्रिस्पी, बहुत ही जूसी बनकर तैयार होता है। आप इसे हरी चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं या फिर टोमेटो केचप के साथ भी खा सकते हैं। तो मैं इसे तोड़ के भी आप लोगों को दिखा देती हूँ। बहुत ही अंदर से सॉफ्ट रहता है, जूसीला रहता है, नमक मिर्च मसाले सभी अंदर अच्छी तरह से जा चुके हैं। तो इस रेसिपी को ज़रूर बनाइए, झटपट बन भी जाता है और इसे बनाना बहुत ही आसान है। तो फ्रेंड्स, अगर आज की Paneer 65 की रेसिपी आप लोगों को पसंद आई है, आप लोगों के लिए हेल्पफुल लगती है, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करते जाइएगा। तो चलिए मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। अपना ख्याल रखें और मुझे दुआओं में याद ज़रूर रखें। अल्लाह हाफिज़।